कौन बने का करोड़ पती लगाता सुर्ख्यों में बना हुआ है और एक से बढ़कर एक कंटेस्टेंट यहां पर आ रहे हैं के बीसी को तीन करोड़ पती मिल चुके हैं और कभी कभी के बीसी में कुछ ऐसे कंटेस्टेंट आते हैं जो लाखों करोड़ों जीते न जीते हैं लोगों का दिल जीत लिया हैं। KBC के मंच पर एक ऐसे ही कंटेस्टन पहुझे जिन्हों इपनी बातों से सब का दिल जीत लिया। कुमार रनजञ जो की भीहार के रहने वाले हैं। इनके शो में पहुशने से पहले SONU TV들ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक वीडियो भी शेयर किया था जिसमें कुमार रंजन अपनी पत्नी से कितना प्यार करते हैं इस बात का इजहार अमिताब बच्चन के सामने करते हुए नजर आ रहे थे रंजन अमिताब के साथ अपनी फैमिली के बारे में और भी बाते करते हुए नजर आए प्रोमो में ये भी दिखाया गया था कि जब अमिताब रंजन से पूछते हैं कि वो जीते हुए पैसों से क्या करना चाहते हैं तब रंजन जवाब देते हैं कि वो उनकी पतनी के लिए मंगल सुत्र खरीदना चाहते हैं इस पर अमिदाब ने कहा कि वो तो मंगल सुत्र पहने हुए हैं तब कुमार रंजन कहते हैं कि वो आर्टिफिशल है इसी बात से अंताजा लगाया जा सकता है कि रंजन अपनी फैमिली से कितना प्यार करते हैं प्रोमवें अंताब बचन ये कहते हुए भी नजर आ रहे थे कि वो अपनी पतनी को प्यार से क्या कहते हैं पहले तो रंजन शर्मा जाते हैं लेकिन फिर बताते हैं कि वो अपनी पत्नी को बववा कहकर बुलाते हैं KBC के एपिसोड में आयर रंजन ने कितने सवालों के सही जवाब दिये और कितने पैसे जीते वो हम आपको बताते हैं और क्या वो अपनी पतनी के लिए गहने बनवा पाने में सफल हुए या नहीं ये भी हम आपको बताएंगे जब बिहार के कुमार रंजन के बिसी के मंच पर पहुँचे तब अमिताब ने उन्हीं के भाशा में उनसे बात की ताकि वो रंजन को कमफिटीबल कर सके और इसके बाद राजन ने भी खुल कर अमिताब के सामने अपनी बात रखी उन्होंने बताया कि अपनी पतनी से उन्होंने भाग कर शादी की थी जब दोनों ट्यूशिन पढ़ते थे तब एक दूसरे से मुलाकात हुई दोस्ती हुई और दोस्ती बनी प्यार और फिर दोनो माख की राशी जीती है और एक बात और आपको बता दें कि अंजन ने अपने सारे सवालों की जवाब माकाली का नाम लेकर दिये जो देखना बहुत ही शांदार रहा सब्सक्राइब आर चैनल एंड प्रेस तबैल आइकन फोर अपडेट्स